तो साथियों आपको वही बात लेकर चलता हूं। सिर्फ आपको सोचना है के बाबा साब दॉक्क्रम्टर्ण वेटकर 18 मार्च 1956 को क्या कह रहे थे और नौजवानों से कह रहे थे नोजवानों को सम्भोधित करते हुए लudवा आणके हाँ, क्या कहा रहे यह है घखाने चाहाथा हूं, उससे पहले कुछ शिर आपको अर्च करता हूं, दिन लात हमने प्रार्थनाएं खोब की भगवान की दिन रात हमने प्रार्थनाएं खोब की भगवान की यहां तक सुम्रा उसे परवाहना की जान की इतने पर भी इश्वर में ना शक्ती हमें कोई तान की मजलूम और जालिमों की ना उसने कोई पहचान की मजलूम और जालिमों की ना उसने कोई पहचान की अरे पहचाने वाला यहां इश्वर था न रह्वर था था अगर कोई यहां वो मेरा घीमराव अंबेड कर था आई दोले ना बाबा साब कह रहे हैं आप सोचें के 18 मार्च 1956 को बाबा साब नौजवानों से कह रहे हैं क्या कह रहे हैं पेगाम तुम को मेरा, ए मेरे नाजवानों, सिख्षा और बुद्धी मैं कमना खुद को मानों, सिख्षा और बुद्धी मैं कमना खुद को मानों, ए मेरे नाजवानों, ए मेरे नाजवानों, सिख्षा और बुद्धी मैं कमना खुद को मानों, ए मेरे नाजवानों, सिख्षा और बुद्धी मैं कमना खुद को मानों, ए मेरे नाजवानों, सिख्षा और बुद्धी मैं क कर दो कि एक बड़ी बाद बाबर साहब क्या कर गए नोजवानों को क्या क्या के गए यह न वताने की कोशिश कर रहा हूं एशो आबरां के चक्कर में तुम न परना लडाई अपने हखी तुम आगे बढ़े के लड़ना अभीद तुम से कर दा हूँ मैं मेरी जवानों ने डेरे नौजवानों ऐखे मेरे नाजवानो शिख्षा और खुद्थी मैं कम ना हुद को मानो सिच्षा और बुथी में को मेरनाजवानो मेरनाजवानो दूसरी बात बाबस आप क्या कह रहें हैं तीन बात बात कहिं है एक मैंने बता दी के ऐसो आराम के चक्कर में मत पढ़ना और दूसरी बात बाबस आप कह रहे हैं समाज के पिलती है जो भी जिन्मेदारी युवाओं की उसमें हो पूरी भागेदारी समाज के पिलती है जो भी जिन्मेदारी युवाओं की उसमें हो पूरी भागेदारी समाज में अफुली भूमी का को जानो एए मेरे नौजवादो सिख्षा और गुद्धी में कम नहुद को मारो आमेरे नौजवादो तीसरी बात एसो आराम के चक्कर में मत पढ़ना समाज हुए अपने खुद की भूमी का को जानना और तीसरी बात बाबा साफ जाकर रही है लोगों को जागरितिकर संद्वे उनको करना यही है सक्षी सेवा यह बाबा का है कहिना संद्वे से ये सभी को गरीब और धनवानो ए मेरे नाजवानो पेगाम तुम को मेरा है मेरे नाजवानो पेगाम को मेरा है मेरे नाजवानो यह तीन बात बाबा साहब ने कहीं युवाओं को संद्वित करते हुए तो उस वक्त के युवाओं ने भी काम किया और आज के युवाली सुलने उन्हें भी अपनी भूमी का निभानी है और बाबा साहथ क्या कह रहे हैं बाबा साहथ ने ये जीन आपको बताई और एक लाइन से और लेकर चलता हूँ आपको जोड़ता हूँ और ये गीत मैं OVC के लोगों को समझतिक करता हूँ खासकर लेकिन आज आपके लिए भी समझतिक करना हूँ उठो लाल भीम के जागो उठो लाल भीम के जागो हमें मिलकर कदम बढ़ाना है लेके पेरना बाबा भीम से चागों मिटाना है लेके पेरना बाबा भीम से चागों मिटाना है तो भी मुलाद के जानो, उठो लोग भी मुके जानो, हमें मिलकर कदम बढाना है, देखे बेरा भाब अपी मुझे जान देखाना है साजा सुख दुख शोशन साजा, फिर क्यो फड़ी वाग है साजा सुख दुख शोशन साजा, फिर क्यो फड़ी वाग है मुझे इन समूहों को संचलने की दर्कार है संचलने की दर्कार है परिवर्दन के लिए सब को हमें मिलकर हाज बढाना है देखे पेड़ा भाब अपी मुझे जाती हे तुमे काना है देखे पेड़ा भाब अपी मुझे जाती हे तुमे काना है संचलने की दर्कार है बुलाते रहोगे तो आता रहूंगा तराने में धिमके सुनाता रहूंगा में धिमके मिशन का छोटा सिपाही मनुवादियों के छटके छुडाता रहूंगा छुडाता रहूंगा बढ़के छुडाता रहूंगा बढ़के छुडाता रहूंगा एंप लिए लगाता रहूंगा